बात आगे बढ़ाते हैं Q4 के बाद Q5 कह रहा है On 1st January 2014 Kim's Net Assets Total 70,000 या Net Assets क्या होता है Net Assets होता है Capital का दुस्ता नाम है Net Assets Net Assets आता है Assets minus Liability is equal to Net Assets तो समझ ले Capital का दुस्ता नाम है Net Assets कितने है Opening Capital 70,000 और Closing Capital कितने है 55,000 During the Year Kim withdrew for Personal Use अगर आप देखें यहाँ पर भी यही लोजिक है Single Entry में नॉमली इसी तरह के सवाल आते है Opening Capital और उसके बाद Add करते हैं Profit Profit Given नहीं है Less करते हैं क्या चीज़? Drawings और हमारे पास क्या जाते है? Closing Capital आ जाते है आप बताएं क्या क्या चीज़ गिवन है Opening Capital गिवन है 70,000 Profit गिवन नहीं है Profit हमें calculate करना X Drawings के बारे में अगर आप देखें तो Drawings इसने बताएं With you के 4,000 Drawings माइनस करते हैं और जो Closing Capital है वो भी इसने में बता लिए कितने भी Net Sets Closing में 55,000 55 आप अगें Reverse Serking करेंगे जो Drawing माइनस हो रही है उसको प्लस करते है और जो Opening Capital प्लस हो रहा है उसको माइनस करते है क्या हो जागा 55 प्लस 4 59 59 माइनस 70 यह आ रहा है Negative में 11,000 Negative 11,000 मतलब यह Loss आ रहा है क्या रहा है Loss इसको Check भी कर सकते है कैसे 70 में से 11 माइनस करें Loss से Capital कम हो जागा और Drawing भी माइनस करें कितना बचेगा 55 तो इसका मतलब यह आ रहा है Loss 11,000 Answer है A